डेवलपमेंट और प्रोग्रेस में टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि टेक्नोलॉजी धीरे धीरे ह्यूमंस को और भी ज़्यादा परेशान करती जा रही है और लोग बीमार होते जा रहे हैं टेक्नोलॉजी की मदद से। और टेक्नोलॉजी की इस दुनिया में फाइव जी उनमें से एक है, या फिर आप ये कह सकते हो कि फाइव जी से होने वाला radiation उनमें से एक है। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि radiation जो है बहुत ही खतरनाक है फाइव जी से निकलने वाला, और उसी की वजह से चिड़िया बड़िया मर रही है, या फिर हम लोगों को cancer वैंसर हो रहा है, या फिर उससे भी ज़्यादा हमको जो कोरोना वायरस हो रहा है उसका भी रीज़न फाइव जी है, तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो मैं हूं करण सिंह, आप देख रहे हैं technoverties. So without any further ado let's get into video. इससे पहले कि हम बात करें कि फाइव जी टावर्स काम कैसे करते हैं और कैसे इनसे आपको खतरा नहीं है, पहले हम बात करते हैं कि किन किन चीज़ों से लोग डरते हैं। जनरली ऐसा होता है जिन चीज़ों को लोग समझ नहीं पाते हैं उन चीज़ों से लोग डरते हैं। Radiation, फ्रीक्वेंसीज उन्हीं में से एक चीज़ है जिससे लोग डरते हैं। पहले radiation को समझते हैं। तो जो radiation से आप इतना डरे हुए रहते हो कि radiation का मतलब cancer होता है, radiation का मतलब ब्लास्ट हो जाएगा, radiation से पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी, तो देखो ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी ऑब्जेक्ट जो किसी भी तरह की एनर्जी एमिट करता है उस एनर्जी के इमिशन को प्रोसेस को ही हम radiation कहते हैं। मतलब जैसे अगर आप बोल रहे हो तो बोलने में आप एनर्जी रिलीज कर रहे हो, उसी को आप radiation कहोगे। ऐसे ही सन से निकलने वाली लाइट जो आ रही है वहां से यहाँ तक, वो भी radiation है। हर कोई ऑब्जेक्ट जो किसी भी तरह की एनर्जी को एमिट कर रहा है वो रेडिएट कर रहा है, और इसी प्रोसेस को radiation कहते हैं। तो इसका मतलब क्या ये है कि हम लोग भी अगर रेडिएट कर रहे हैं तो हम लोग भी एक दूसरे को ऐसा छू देंगे तो cancer हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि radiation दो टाइप का होता है, एक होता है आयोनाइजिंग और दूसरा होता है non ionizing radiation. Generally ionizing radiation वो होता है जिससे किसी भी ऑब्जेक्ट के एटम्स में चेंजेस आते हैं, क्योंकि आयोनाइजिंग radiation की स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा होती है कि वो उसके इलेक्ट्रॉन्स को उसकी क्लास से बाहर भगा देता है और जिससे एटम के स्ट्रक्चर में कोई चेंज आता है। ऐसा ही हमारे साथ भी होता है, अगर हम आयोनाइजिंग radiation की ज़्यादा कॉन्टेक्ट में आएंगे तो ऐसा हो सकता है कि जो हमारा डी एन ए है उसमें किसी तरह का कोई चेंज आए, लेकिन उसके बाद भी जो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम है ऐसी किसी भी सेल को जो किसी भी तरह का मैल फंक्शन कर रही हो उसको जल्दी से जल्दी हटा देता है। लेकिन हो सकता है कि हो सकता है कि अगर आप आयोनाइजिंग radiation के कॉन्टेक्ट में आए तो आपको cancer वगैरह हो जाए, कोई ऐसी बीमारी हो जाए जिसका इलाज ना हो पाए, लेकिन वो हो सकता है वाली बात। और दूसरा होता है हमारा नॉन आयोनाइजिंग radiation, और इसमें आपको किसी भी तरह का कोई भी खतरा नहीं होता है। वो इसलिए क्योंकि इसमें इतनी पावर ही नहीं होती है कि इलेक्ट्रॉन्स वगैरह को या किसी भी तरह के एटम में कि कोई भी चेंज कर पाए, जिससे कि जो नॉन आयोनाइजिंग radiation है इसमें आपको कोई भी खतरा नहीं है। अब बात करते हैं कौन से वाले आयोनाइजिंग radiation है, कौन से वाले नॉन आयोनाइजिंग radiation है, मतलब कैसे पता चलेगा कौन सा वाला आयोनाइजिंग कौन सा वाला नॉन आयोनाइजिंग है। तो ऐसा होता है कि जो हायर फ्रीक्वेंसी होती है वो आयोनाइजिंग radiation की होती है और लोअर फ्रीक्वेंसी पर जनरली नॉन आयोनाइजिंग radiation काम कर रहा होता है। आप जानते होंगे अल्ट्रावायलेट रेज जो सन से निकल के आती हैं वो अल्ट्रावायलेट रेज लाई करती हैं आयोनाइजिंग और नॉन आयोनाइजिंग के बीच में। मतलब जो लोअर फ्रीक्वेंसी वाली यूवी रेज होती है वो नॉन आयोनाइजिंग में आती है और हायर फ्रीक्वेंसी वाली जो यूवी रेज होती हैं वो आयोनाइजिंग radiation में आती है। इसका मतलब कि यूवी से नीचे जितनी भी radiation है उनमें से आपको किसी से भी कोई भी खतरा नहीं है, और यूवी के नीचे आता है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड का मतलब जो आपके टीवी रिमोट में यूज होने वाली लाइट होती है वो, या फिर जो आपके सी सी टी वी कैमरा में रात में देखने में मदद करती है जहां पर आपको कोई भी लाइट दिखाई नहीं देती है तो अंधेरे में जो निकलती है कैमरा से इंफ्रारेड रेज, उनको I R raise कहा जाता है, वो यूवी के जस्ट बाद आती है। यानी कि अगर आप ये सोचते हो कि आपको अगर फाइव जी से कैंसर हो सकता है या फिर आप मोबाइल टावर से निकलने वाले radiation से आपको कैंसर हो सकता है, तो आप ये समझ लो कि आपको रिमोट से निकलने वाली रेज होती है जो उससे भी कैंसर हो सकता है, जो आपके कैमरा से निकलने वाली रेज है उनसे भी कैंसर हो सकता है, जो कि नहीं होता है क्योंकि ये नॉन आयोनाइजिंग radiation है भैया। नॉन आयोनाइजिंग radiation में आपको किसी भी तरह का कोई भी कैंसर या कोई भी बीमारी नहीं हो सकती है। अब जब फ्रीक्वेंसी की बात आई गई है तो फाइव जी की जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है वो भी पच्चीस गीगाहर्ट्ज़ से उनतीस गीगाहर्ट्ज़ तक के बीच में ही रहने वाली है। और जो हमारे रिमोट या फिर हमारे कैमरा वगैरह से जो निकलने वाली रेज होती है उनकी फ्रीक्वेंसी से सौ गुना ज़्यादा होती है। तो आप समझ रहे हो ना कि कितना ज़्यादा फर्क है। फाइव जी से आपको कैंसर नहीं हो सकता है। तो क्या हम ये मान लें कि मोबाइल टावर से जो radiation निकलने वाला है उससे हमें कोई भी कैंसर वैंसर नहीं होने वाला है? हाँ, नहीं होने वाला है। आपसे आप उससे बीमार नहीं होने वाले हो, तो उससे हमें कोई खतरा नहीं है? नहीं, हमें उससे कोई खतरा नहीं है। लेकिन मोबाइल टावर्स के पास अगर आप जाके चढ़ जाओगे उनमें और अगर वहां पर इलेक्ट्रिक सर्ज हुआ किसी भी तरह का, तो हो सकता है आप वहां चिपक जाओ, तो ऐसा ना करें। <laughs> और वो सिर्फ मोबाइल टावर से नहीं होगा, वो किसी भी चीज़ से हो सकता है। आपके नॉर्मल घर में स्टेबलाइजर लगा हुआ उससे, या फिर आपके इन्वर्टर से, या फिर आप अपने खुद हाथ प्लग में डाल दो तो आपको वहां भी झटके लग सकते हैं, आप वहां भी चिपक सकते हो। लेकिन वो इलेक्ट्रिक शॉक की बात है, वहां पर किसी भी तरह का ऐसा radiation नहीं हो रहा है। मतलब radiation तो होता है क्योंकि एनर्जी तो वहां पर भी निकल रही है, लेकिन वो radiation नहीं होता है जो आप सोच रहे हो। तो उम्मीद है आपका radiation से तो एटलीस्ट ये जो मिसबिलीफ था वो हट गया होगा और radiation को आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं अगर सब कुछ इतना ही सही है तो फिर क्यों लोग कह रहे हैं कि चिड़ियाएं भग जा रही हैं अपनी जगहों से, या चिड़ियाएं मर जा रही हैं, या फिर इंसानों को कैंसर हो रहा है। तो ऐसा था कि एक रिपोर्ट थी जिस रिपोर्ट के चलते ऐसा कहा गया था कि आपको मोबाइल टावर से निकलने वाला जो radiation है उससे कैंसर हो सकता है। लेकिन उसी रिपोर्ट में शामिल थे बहुत सारे वेजिटेबल्स जिनसे आपको कैंसर हो सकता है, जबकि ऐसा कोई भी एविडेंस नहीं इनमें से किसी भी चीज़ से आपको कैंसर हुआ है या फिर किसी भी आदमी को अभी तक कोई कैंसर हुआ है। बस वहां पर एक कॉज लिखा हुआ था कि मतलब हाँ हो सकता है, जिसमें इतनी सारी चीजें थी। तो अगर आप अपने पेरेंट्स से ये कहते हो कि आपको सब्जी खाने से कैंसर होगा, तो हो सकता है कि आपका एक गाल दूसरे गाल के कलर से मैच ना करे, या फिर आपके दोनों ही गालों का कलर चेंज हो जाए, तो ऐसी बातें ना करें। अच्छा, अब बात करते हैं चिड़ियाओं के गायब होने की। देखो, चिड़ियाओं के गायब होने का रीजन मेरे को तो ये लगता है कि आप लोगों ने जितने सारे पेड़ वेड़ काटे हैं, जो टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई कर दिया है लोगों ने, नई नई बिल्डिंग्स बना बनू के रहने के लिए जगह नहीं है लोग। अरे देखो, तुम्हें तो ऐसा है भैया, तुम तो ए सी लगा लोगे हैं, तुम्हारे पास तो, तुम्हें तो नौकरी करनी है, तुमको तो ज़बरदस्ती उस गर्म माहौल में रहना है। लेकिन चिड़ियाओं के पास या दूसरे किसी भी जानवर के पास ऐसा कोई भी बाउंडेशन नहीं है। जो हम लोगों ने इतना पॉल्यूशन बढ़ा रखा है, पेड़ वेड़ सारे काटे जा रहे हैं, इससे आपको क्या लगता है चिड़ियाओं के रहने के लिए जगह है? अपने घर में पालोगे चिड़ियाएं, कहाँ से आएंगी चिड़ियाएं? चिड़ियाओं को छोड़ो, चिड़ियाओं के साथ साथ ड्रैगन फ्लाइज, फायर फ्लाइज भी गायब हो चुकी हैं। इसके अलावा सांप भी नहीं देखने के लिए मिल रहे हैं, मेंढक देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं। कहाँ से देखोगे भैया? तुमने यार रहने लायक जगह नहीं बना रही, जहाँ देखो वहां सब बस कचरा फैलाए पड़े हैं, लोग इंटरनेट पर भी कचरा फैला रहे हैं। ओहो।
<clears throat> तो कुल मिला के आप समझ गए होंगे कि चिड़ियाओं के जाने का रीज़न ये है। अब देखो फाइव जी के बारे में बस इतनी सी बात नहीं है। इंडिया में अगर फाइव जी आएगा, जो कि बहुत टेस्टिंग चल रही है, तो जैसे कि आपने देखा होगा फोर जी के टाइम पे कि फोर जी में हमें इतनी अच्छी स्पीड देखने के लिए मिलती नहीं है जितना दूसरी कंट्रीज को देखने के लिए मिलती है। तो जो वादे किए जा रहे हैं कि फाइव जी में आपको one G B P S की स्पीड मिलेगी, गीगाबिट्स पर सेकेंड, नहीं हो सकता है कि आपको नहीं मिले। और जिस फ्रीक्वेंसी पर फाइव जी काम करता है, जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है, उस पर भी आपको काम देखने के लिए ना मिले। तो इंडिया में फाइव जी के क्या हालात हो सकते हैं उसकी बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कंसीडर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने का। तो बस फिर आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर नहीं पसंद आई हो तो फिर डिसलाइक करो <laughs> और क्या कर सकते हो। और ये भी बताओ कि आपको वीडियो पसंद क्यों नहीं आई। हो सकता है मेरे से कोई बात छूट गई हो, हो सकता है कि आपको कोई बात पसंद ना आई हो। दोनों ही केसेस में आप कमेंट सेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये वीडियो को आप उन लोगों के साथ में शेयर कर सकते हो जिनको फाइव जी के बारे में थोड़े बहुत डाउट वगैरह हैं। तो बस फिर आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में। Until then.